SPN9news देख रहे हैं यहाँ पर आपके साथ मैं हूं अनुजा। कांग्रेस में टिकट दावेदारों की लगातार बढ़ती संख्या को देख अब संगठन ने भी शर्त रख दी है। उम्मीदवारों के चयन को लेकर तय हुई प्रक्रिया के मुताबिक अब दावेदारों को बताना होगा कि पिछले पांच साल में संगठन की मजबूती के लिए उन्होंने कितना काम किया है, कितने लोगों को बतौर सदस्य पार्टी से जोड़ा। जिला अध्यक्ष के पास लिखित फॉर्म जमा करने के बाद संगठन ब्लॉक पदाधिकारियों से इनके योगदान को क्रॉस चेक क्रॉस चेक भी कराया जाएगा। बता दें इसके बाद ही सही रिपोर्ट प्रदेश नेतृत्व को भेजी जाएगी। नैनीताल जिले में लालकुआं, काला ढूंगी और भीमताल, रामनगर, नैनीताल और हल्द्वानी सीट आती है और कुछ दिन पहले केंद्रीय पर्यवेक्षकों ने दावेदारों से आवेदन मांगे थे, तब छह सीट के लिए बावन नाम सामने आ गए थे और लाल कुआं और भीमताल सीट पर तो 26 लोगों ने खुद को दावेदार बताया था। चुनावी साल में हसरतों की संख्या बढ़ने से संगठन की सतर्क हो गया है, क्योंकि किसी एक का नाम फाइनल होने पर बगावत के सुर भी पैदा हो सकते हैं। इसलिए संगठन ने इन दावेदारों को परखने को नया नियम लागू कर दिया है। जिलाध्यक्ष सतीश नौनेवाल ने बताया है कि हर आवेदन को पार्टी के खाते में बैंक चालान लगाने के साथ एक फॉर्म भरना होगा, जिसमें पिछले पांच साल में कांग्रेस के लिए किए कामों का ब्यौरा देना होगा और ऐसे में उन आवेदकों को दिक्कत आएगी जो संगठन के बजाय पार्टी में व्यक्ति विशेष को ज्यादा तवज्जो देते थे। बता दें कि प्रदेश नेतृत्व का यह निर्णय जमीनी कार्यकर्ताओं का हौसला बढ़ाएगा, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि चुनावी साल में क्या-क्या दल बदलुओं पर भी यह नियम लागू होगा, क्योंकि कांग्रेस में पिछले दिनों कई नए नाम जुड़े थे और आगे और प्रयास किए जा रहे हैं, अधिकांश टिकट की शर्त पर आ रहे हैं। वही बता दें कि कांग्रेस पार्टी अब बदलाव कर रही है, पार्टी में युवा चेहरों को पार्टी में जगह दी जा रही है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखे। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।